यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ गोस्था रहने वालता शहीट्वास्यों के लिए है बड़ गामा में चौपर क्रेश हादसे में जवान शहीद हो गया पुर्ण के रहने वाले थे और चौपर क्रेश हादसे में शहीद हो गया तो कहिना कहीं इस तरह की खबर पूरे देशवासियों के लिए या फिर यूँ कहें नरायनगर वासियों के लिए और उनके परिशनों के लिए दुखत खबर है पिछले दिनों भी पुलवामा में आतंकी हमले हुए 40 शहिद जवान हुए उसका दर्द भी कहीं न कहीं देशवासियों में था और अब नरायनगर से सिधार्थ शहिद हुए हैं जो एक बुरी खबर भी मानी जा सकती है क्योंकि वो भी हमारी देश की रक्षा के लिए तैना पिछले झालव किवद से सिधार्थ